स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टर्की की पॉपुलर actress Ozge Gurel के बारे में और उनके टॉप फाइव Turkish dramas के बारे में जानने के लिए बने रहिए वीडियो में अंत तक। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। आप देख रहे हैं Yaan Info, तो let's start the video. Ozge Gurel जो टर्की की मोस्ट पॉपुलर actress हैं, इन्होंने अपनी एक्टिंग की शुरुआत 2010 में एक सस्पेंस Turkish drama किजिम नरेदे से की है, जिसमें ओजगे ने जेनिप का कैरेक्टर प्ले किया था और 2010 में ये शो अच्छा खासा पॉपुलर हुआ और इसी शो से ozge gurel को टर्की में रिकग्नाइजेशन मिली और अब तक ozge gurel ने सिक्स मूवीज और नाइन Turkish dramas में काम किया है और Instagram पर ओजगे को 5.3 मिलियन लोग फॉलो करते हैं। ऑन स्क्रीन ozge gurel और सेरकन जायुलू की केमिस्ट्री ऑडियंस को बहुत ज्यादा पसंद आई kiraz Mevsimi Turkish drama में और रियल लाइफ में भी ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और सीरियस रिलेशनशिप में हैं। तो अब आइए जानते हैं top five Turkish dramas of Ozge Gurel, जिन्हें आपको जरूर देखना चाहिए। यल्दिज़लार शाहिदिम 2017 में टेलीकास्ट हुआ है romantic turkish drama. इस शो के सिर्फ फोर एपिसोड्स ही अवेलेबल हैं। ये कहानी है आरस और हजीरन की। आरस एक पॉप स्टार है और वो टर्की में बहुत ज्यादा पॉपुलर है। दूसरी तरफ हजीरन एक सिंगर बनना चाहती है और वो आरस की फैन भी है। एक दिन वो आरस के कॉन्सर्ट में जाती है। यहाँ हजीरन को आरस के साथ स्टेज पर गाने का मौका मिलता है और आगे आरस हजीरन को पसंद करने लगता है, पर उसका पिता फिक्रित उससे कहता है कि प्यार के मामलों में पढ़ने से ज्यादा अच्छा है कि वो अपने सिंगिंग करियर पर ध्यान दे। और आगे क्या फिक्रित आरस और हजीरन को एक होने देगा या फिर नहीं, ये जानने के लिए आपको देखना होगा यल्दिज़लार शाहिदिम को और इस शो को आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। kiraz Mevsimi 2014 में टेलीकास्ट हुआ है बेहतरीन रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा। ये शो वर्ल्ड वाइड बहुत ज्यादा पॉपुलर है और अब तक ये ड्रामा 20 से भी ज्यादा कंट्रीज में टेलीकास्ट हो चुका है। इस कहानी में आप देखेंगे वैकू को, जो एक फैशन डिजाइनर बनना चाहती है और वो बचपन से ही मेते को चाहती है, पर कभी वैकू अपनी दिल की बात मेते को बता नहीं पाती। आगे एक पार्टी में वैकू को पता चलता है कि मेते सैमा को पसंद करता है जो उसकी फ्रेंड है। इस बात से वैकू बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और उसी पार्टी में आगे उसकी मुलाकात होती है अयाज से, जो मेते का बिजनेस पार्टनर है। और आगे अयाज वैकू को पसंद करने लगता है और आगे क्या होगा ये जानने के लिए आपको देखना होगा kiraz Mevsimi, जो उर्दू डबिंग में आशिकी नेम से अवेलेबल है। Bay yanlis 2020 में टेलीकास्ट हुआ है बेहतरीन रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा। ये शो मिस्टर रॉन्ग नेम से बहुत ज्यादा पॉपुलर है। ये कहानी है एजगी की, जो अपने लाइफ से बहुत ज्यादा परेशान होती है क्योंकि एक तरफ उसका बॉयफ्रेंड उसे धोखा दे देता है और दूसरी तरफ उसकी जॉब चली जाती है। आगे वो अपने कजिन के घर में शिफ्ट होती है, वहीं उसकी मुलाकात होती है ओजगुर से। ओजगुर एक प्ले बॉय है, पर वो एजगी की मदद करता है उसके लिए एक सही लाइफ पार्टनर ढूंढने में। पर आगे क्या होगा ये जानने के लिए आपको देखना होगा मिस्टर रॉन्ग और ये शो जल्द ही हिंदी में डब होने वाला है। Dolunay 2017 में टेलीकास्ट हुआ है बेहतरीन रोमांटिक कॉमेडी ड्रामा। ये शो फुल मून नेम से बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। कहानी में आप देखेंगे नाजली को, जो एक शेफ बनना चाहती है और उसे एक पार्ट टाइम जॉब मिलती है एक अमीर बिजनेसमैन के घर में, जिसका नाम है फेरित। फेरित और नाजलीन दोनों ही अलग फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं और शुरुआत में ही इन दोनों के बीच बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, जिसकी वजह से नाजली उसकी पार्ट टाइम जॉब छोड़ देती है। पर आगे क्या होगा यह जानने के लिए आपको देखना होगा फुल मून यूट्यूब पर उर्दू डबिंग में अवेलेबल है। मोहतेशम इकीली 2018 में टेलीकास्ट हुआ ये बेहतरीन एक्शन क्राइम Turkish drama. ये कहानी है बेरजा और मुस्तफ़ा की। दोनों ही पुलिस ऑफिसर्स हैं और क्राइम ब्रांच में काम करते हैं। दोनों को एक ड्रग्स के केस को सॉल्व करने के लिए असाइन किया जाता है, पर दोनों एक साथ काम नहीं करना चाहते क्योंकि दोनों एक दूसरे से नफरत करते हैं। आगे बर्जा नीलूफर को पसंद करने लगता है जो मुस्तफ़ा की बहन है, और आगे क्या ये ड्रग्स के केस को सॉल्व कर पाएंगे या फिर नहीं, जानने के लिए देखिए मोहतेशम इकीली। तो ये थे top five Turkish dramas of Ozge Gurel, जिन्हें आपको जरूर देखना चाहिए। इनमें से आपका फेवरेट ड्रामा कौन सा है उसे comment करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.